तो ये जो है इडली और डोसा का बैटर है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा फर्मेंट हुआ है। इसका आज हम चिल्ला बनाएँगे। तो इसे अच्छे से फर्मेंट करने के बाद मिक्स कर लिया है। इसमें नमक, हल्दी पाउडर ये सब डालकर ऊपर लिखा हुआ है मैंने क्या क्या ऐड किया है। ये सब डालकर जो है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद जो है फिर इसमें आप अपने पसंदीदा सब्ज़ियाँ डाल सकते हैं। मैंने हरी मिर्च, धनिया पत्ती और टमाटर प्याज डाला है और थोड़ा सा सांभर मसाला डाला है। इससे जो है टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। अब जो है तवे पे मैंने एक चम्मच ऑयल या घी डाल दिया है और दो बैट, दो पोर करके मैंने इस बैटर को डाला है। दो मिनट के बाद सिकने के बाद इसमें साइड साइड से ऑयल डाल दिया है। ये बहुत ही अच्छे से सिक जाता है। मीडियम फ्लेम पे मैं इसे कुक कर रही हूँ। लो पे नहीं करना है और ना ही हाई पे। मीडियम फ्लेम पे ये बहुत ही अच्छा सा बन जाता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। आप इसे सॉस के साथ खाइए, बहुत ही यम्मी बनेगा। ज़रूर से ट्राई करिएगा इस recipe.